साथियों, बीते वर्षों में भारत ने कठीन से कठीन बैश्विक हालातों में भी अपने विकास की गत्य को बनाए रखा है इसके पीछे एक बड़ा कारण है कि इस विकास में हर राज की भागिदारी है, देश हर राज को साथ लेकर आगे बढ़ रहा है एक समय था, जब कोई नई टेकनलोजी आती थी, या नई सुविधा बनती थी, तो वो दिल्ली या कुछ बड़े शहरों तक ही सिमित रह जाती थी लेकिन आज का भारत इस पुरानी सोच को पीछे छोड़कर आगे बढ़ रहा है आज का नई भारत टेकनलोजी भी खुद बना रहा है और नई सुविधाओं को तेजी से देश के कोने कोने में पहुँचा रहा है ये बंदे भारत ट्रेन भारत ने अपने बल्बुते ही बनाई है आज भारत अपने बल्बुते ही 5G टेकनलोजी डेवलप करके उसे देश के दूर सुदूर क्षेतरों में ले जा रहा है भारत ने कोरोना जैसी महामारी की स्वदेशी वेक्षिन तयार करके भी दुनिया को चोंका दिया था और इन सब प्रयासों में समान बात ये हैं कि सारी सुमिधाएं किसी एक शहर या एक राज्य तक सिमित ही नहीं रही बलकि सब के पास पहुँची तेजी से पहुँची हमारी ये वंदे भारत टेने भी अबुत्तर से लेकर दक्षिन तक पूरब से लेकर पस्चिम तक देश के हर किनारे को सपर्ष करती हैं भाई और भेनों सबका साथ सबका विकास की इस नीती का सबसे बड़ा लाब आद देश के उन राज्यों को हो रहा है जो विकास की दोड में पीछे छुट गए थे पिछले आठ नव वर्षों में ओडिसा में रेल परियोजनाओं के बजेट में काफी बुर्दी की गई है 2014 के पहले दस वर्षों में यहां हर वर्ष आउसतन 20 किलोमेटर के आसपास ही रेल लाइने बिछाई जाती थी जबकि साल 2022-23 में यानि सिर्फ एक साल में ही यहां 120 किलोमेटर के आसपास नई रेल लाइने बिछाई गई हैं 2014 के पहले दस वर्षों में यहां ओडिसा में 20 किलोमेटर से भी कम लाइनों का दोरी करण होता था पिछले साल यह आकड़ा भी बढ़कर 300 किलोमेटर के आसपास पहुँच गया है ओडिसा के लोग जानते हैं कि करिब 300 किलोमेटर लंबी खोरदा बोलांगीर परियोजना कितने वर्षों से लटकी हुई थी आज इस परियोजना पर भी बहुत तेजी से काम चल रहा है हरिदासपूर पारादिप नई रेलबाल नाइन हो टीटलागड राइपूर लाइन का दहरी करण और विद्यूति करण हो जिन कामों का इंतजार ओरिशा के लोगों को वर्षों से था वो अब पूरे हो रहे हैं आज ओरिशा देश के उन राज्यों में हैं जहां सत प्रतिशत 100% रेल नेटवर का इलेक्टिफिकेशन हो चुका है पस्टिम बंचाल में भी 100% सत प्रतिशत इलेक्टिफिकेशन के लिए तेजी से काम चल भी रहा है इससे ट्रेनों की रप्तार बढ़ी है और मालगाडियों की समय की भी पचत हुई है ओडिसा जैसा राज्य जो खनीच संपदा का इतना बड़ा बंडार है केंद्र है उसे रेल्वे के इलेक्रिफिकर्शन से और ज्यादा फाइदा मिलेगा इससे अवद्योगी की विकास को गति के साथ ही डीजल में होने वाले प्रदूशन से भी मुक्ति मिलेगी साथियों इन्फ्रास्ट्रक्टर के निर्मा का एक और पक्ष है जिसकी उतनी जादा चर्चा नहीं होती है इन्फ्रास्ट्रक्टर से लोगों का सिर्फ जीवनी असान नहीं होता बल्कि समाज को भी ससक्त करता है जहां इंफ्रास्ट्रक्टर का अभाव होता है वहां लोगों का विकास भी पीशड़ जाता है जहां इंफ्रास्ट्रक्टर का विकास होता है वहां लोगों का विकास भी तेजी से होता है आप भी जानते हैं कि PM सवभाग्य उजना के तहट भारत सरकार ने धाई करोड से जादा घरों को मुक्त बिजली कनेक्शन दिया है इसमें उडिशा के करीब 25 लाख और बंगाल के समा 7 लाख घर भी शामिल है अब आप सोचिए अगर यही एक योजना नहीं शुरू हुई होती तो क्या होता 21 सदी में आज भी धाई करोड घरों के बच्चे अंदेरे में पढ़ने के लिए अंदेरे में जीने के लिए मजबूर रहते वो परिवार, मोडन कनेक्टिविटी और उन सभी सुविदाओं से कटे रहते जो बिजली आने पर मिलती है साथियों आज हम एरपोर्ट के संख्या 75 से बढ़कर करीब 150 हो जाने की बात करते हैं ये भारत के एक बड़ी उपलब्दी है लेकिन इसके पीछे जो सोच है वो इसे और बड़ा बना देती है आज वो व्यक्ति भी हवाई जहाज में यात्रा कर सकता है जिसके लिए ये कभी जीवन का सबसे बड़ा सपना था आपने सोशल मीडिया पर ऐसी कितनी ही तस्वेरे देखी होगी जिसमें देश के साधारन नागरिक एरपोर्ट के अपने अनुभोव साजा कर रहे हैं जब उनके बेटे या बेटी उन्हें पहली बार हवाई जहाज की यात्रा कराते हैं उस खुशी की कोई तुलना नहीं हो सकती साथियों इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी भारत की ये उपलब्धियां भी आज अध्यान का विशय है जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर जिर्वान के लिए दस लाग करूर रुप्य ताय करते हैं इससे लाखों रोजगार भी बनते हैं जब हम किसी खेत्र को रेल और हाइवे जैसी कनेक्टिविटी से जोड़ते हैं तो इसका असर सिर्फ यात्रा की सुवीदा तक सिमित नहीं रहता ये किसानों और उद्यम्यों को नए बाजार से जोड़ता है ये परियाटकों को टूरिस प्लेश से जोड़ता है ये छात्रों को उनकी पसंद के कॉलेश से जोड़ता है इसी सोच के साथ आज भारत आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर रिकॉर्ड निवेश कर रहा है